नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो आज है 20 जनवरी 2021 एंड आज एक बैंक का रिजल्ट आना था। जाना माना बैंक है, छोटे प्राइस का है। हमने लास्ट टाइम दो महीने पहले भी डिस्कस किया था। वहां से banknifty के साथ साथ पूरा मार्केट ही बुल रन दे रहा है, तो यहाँ पर भी अच्छे गेंस मिले हैं। तो देखिए ये रिजल्ट्स कैसे प्रोवाइड किए, एक्सपेक्टेशन के अनुसार आए हैं या नहीं, और क्या मेन फैक्टर्स है, यानी एनपीएज और प्रोविजंस कैसे रखे गए, क्योंकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का मॉरिटोरियम पर जो फैसला आएगा वो बैंक के एनपीएस को काफ़ी असर करेगा। तो अभी के टाइम पर थोड़ा अनुमान लगाया जा सकता है कि आगे कितने स्ट्रेस एसेट्स हो सकते हैं। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूँगा, जो लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ एंड एनालिसिस मिलता रहे। देख सकते हैं आपकी federal bank सेवेंटी सिक्स रुपये एट्टी पैसे पर चल रहा है, दस मिनट बचे हैं मार्केट क्लोजिंग में, one point eight six percent आज ऊपर है। और यहाँ पर आप वन ईयर का डेटा देखेंगे तो देख सकते हैं लगभग सौ के आसपास चलता रहा शेयर, और यहाँ पर गिरावट हुई थर्टी एट थर्टी के लेवल तक, और वहाँ से धीरे धीरे रिट्रेस कर रहा है अपनी previous pre Covid level highs को। तो यहाँ पर कुछ बैंक्स हमने देखे हैं अपने प्री कोविड लेवल हाइज को टेस्ट कर चुके हैं, ऊपर निकल चुके हैं। वहाँ पर दिग्गज बैंक जैसे H D F C bank, I C I C I bank उन चुनिंदा बैंक्स में से हैं जो अपने प्री कोविड लेवल के हाई से निकल चुके हैं, लेकिन कुछ बैंक्स हैं जो उन हाई को टेस्ट नहीं किए हैं। तो इन बात पर हमें ध्यान रखना है। तो चलिए डायरेक्ट रिजल्ट पर चलते हैं। तो देखिए स्टैंड अलोन रिजल्ट्स हमारे सामने प्रोवाइडेड हैं और लैक्स में है सारी अमाउंट, तो हम इसको करोड़ में कन्वर्ट कर कर बात करेंगे। तो इंटरेस्ट अर्न की अगर बात करें तो फिलहाल क्वार्टर में three four five nine crore, तीन हज़ार चार सौ पचास करोड़ से थोड़ा ऊपर हुआ है, जो लगभग फ्लैट है पिछले क्वार्टर से देखें, और लास्ट क्वार्टर से थोड़ी हमें माइन्यूट जंप देखने को मिली है, कोई बड़ी जंप देखने को नहीं मिली। और वहीं पर टोटल इनकम देख ले, अगर आप बाकी अदर इनकम ऐड कर लेते हैं तो टोटल इनकम three thousand nine hundred forty one crore, जो लगभग three thousand nine hundred ninety seven crore थी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर आप देख रहे हैं नंबर फ्लैट थे, लेकिन यहीं पर ईयर ऑन ईयर यहाँ पे हमें एक थोड़ा जंप देखने को मिला है कंपनी के टोटल इनकम में। एक्सपेंडिचर देखें तो दो हज़ार नौ सौ सत्तर करोड़ के आसपास कंपनी का एक्सपेंडिचर हुआ है, जो लास्ट टाइम लास्ट क्वार्टर में दो हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ था एंड लास्ट ईयर भी दो हज़ार नौ सौ चौरानवे करोड़। तो कंपनी का इनकम भी फ्लैट है और यहाँ पर एक्सपेंडिचर भी फ्लैट है। जहाँ पर इंटरेस्ट एक्सपेंडेड की बात करें तो इस बार इंटरेस्ट से कम खर्चा हुआ है दो हज़ार बाईस करोड़ के आसपास। तो यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाता है नाइन सिक्सटी टू करोड़, जो लास्ट क्वार्टर में वन थाउजेंड सिक्स करोड़ था। तो यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट है, लेकिन आप ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो सेवन फोर थ्री करोड़। तो ईयर ऑन ईयर हमें इस स्टेज पर यानी ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर एक बड़ा जंप देखने को मिल रहा है। तो ये नोट करने वाली बात है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में हमें इंक्रीज देखने को मिला है। प्रोविजंस, क्योंकि बैंक पे प्रोविजंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, प्रोविजन एंड कंटिजेंसीज, तो बैंक ने इस बार चार सौ बीस करोड़ के प्रोविजंस रखे हैं। और यही रीज़न है जो लास्ट टाइम लास्ट ईयर 160 करोड़ के प्रोविजंस रखे थे, जिसकी वजह से कंपनी का नेट प्रॉफिट था पीरियड का 440 करोड़ और इस बार है 404 करोड़। तो यहाँ से मेन बात नोट करने वाली कि प्रोविजंस का जो प्रेशर है, यानी आप जानते हैं काफ़ी लोन्स अभी रिटेल साइड से बैड लोन्स होंगे, एनपीएस घोषित किए जाएंगे, वहाँ पर बैंक ने पहले ही पैसा रख दिया है कि यहाँ पर कोविड को लेकर काफ़ी फाइनेंशियली स्ट्रेस आया था। तो ऐसे में इस बार बैंक ने 420 करोड़ के प्रोविजंस रखे हैं और लास्ट क्वार्टर में भी 592 करोड़। तो पिछले दो क्वार्टर से हमें बड़े नंबर्स देखने को मिले हैं, जिससे थोड़ी बैलेंस शीट अफेक्ट होती दिख रही है। लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो अगर चीज़ें नॉर्मल हुई आगे आने वाले समय में कुछ महीने या साल लग सकते हैं, तो वहाँ पर बैंक एक अच्छी सिचुएशन में लग रहा है। तो नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो लगभग आठ परसेंट के आसपास कम है बैंक का net profit year on year. और वहीं पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो यहाँ पर हमें जंप देखने को मिला है लगभग तीस से पैंतीस परसेंट के बीच में। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो 2.03 है, एनुअलाइज नहीं है, 2.21 थी लास्ट टाइम एंड 1.54 थी पिछले क्वार्टर में। तो हमें यहाँ देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस बढ़ी है। एनालिटिकल रेशियोज देखें तो ग्रॉस एनपीए फिलहाल टोटल एनपीए तीन हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ के हैं और लास्ट ईयर तीन हज़ार छः सौ अठारह करोड़ के थे। तो एनपीएस में थोड़ी गिरावट आई है ईयर ऑन ईयर। और वहीं पर नेट एनपीए देखें, यानी बैंक प्रोविजंस रखता है उन बैड लोन्स के लिए, तो प्रोविजंस हटाने के बाद 757 करोड़ के नेट एनपीएस हैं। तो लास्ट क्वार्टर में कितने थे? 1218 करोड़। तो ये असर हमें दिखा है प्रोविजंस रखने का कि पिछले क्वार्टर हमें 500 करोड़ के आसपास प्रोविजन देखे, जिसकी वजह से एनपीएस कम हो गए, और इस क्वार्टर में 400 करोड़ के और रखे तो एनपीएस कम होकर 757 करोड़ हो गए हैं। तो बैलेंस शीट पर ज़रूर असर आया बैंक की, लेकिन एनपीएस की बात करें तो ये भी घट गए हैं, तो वहाँ पर आपको न्यूट्रल इफेक्ट देखने को मिलेगा लॉन्ग टर्म में। और वहीं परसेंटेज एनपीए बात करें तो 0.60% एनपीए है, तो लास्ट ईयर 1.63% था, तो 1% से नीचे लेकर आ गया बैंक अपने एनपीएस। और return on asset percent 0.21% रही है, फिलहाल हमें थोड़ी कम होती दिखाई दे रही है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू देखा जाए तो आप देख सकते हैं 618 करोड़ के आसपास ट्रेजरी से रेवेन्यू आया है, और वहीं पर कॉर्पोरेट साइड से 1047 करोड़ और रिटेल साइड इस बार आउटस्टैंड किया है 2275 करोड़। तो यहाँ पर मेजर जंप देखने को मिला है रिटेल साइड में, हमें quarter on quarter and year on year लगभग 10% के आसपास का बड़ा जंप देखने को मिला है। और वहीं आप प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर रिटेल साइड से ही 439 करोड़ का अकेला प्रॉफिट आया है, तो लास्ट टाइम 509 करोड़ था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट टाइम रिटेल सेक्टर से रेवेन्यू कम आया था, इस बार रेवेन्यू बढ़ा है, लेकिन ओवरऑल प्रॉफिट लास्ट टाइम ज़्यादा आया था। तो यहाँ पर ये असर हमें देखने को मिल रहा है मार्जिन का। एंड कॉर्पोरेट और होलसेल बैंकिंग से आप देख सकते हैं नेगेटिव 19 करोड़ रहा है इस बार, जो पिछली बार 150 करोड़ था लास्ट क्वार्टर में एंड लास्ट ईयर 63 करोड़ था। तो रिटेल साइड में हमें पॉजिटिव देखने को मिल रहा है और होलसेल बैंकिंग में थोड़ा एक नेगेटिव सेंटीमेंट अभी जारी है। लेकिन ट्रेजरी की आप बात करें, उन्होंने मेंटेन किया इस बार रिजल्ट 11 करोड़ से बढ़कर 122 करोड़, लगभग 10 गुना से ऊपर का प्रॉफिट हो गया year on year treasury side में। तो आज की अगर बात की जाए 20 तारीख के 3 बजे तक की, तो 5 करोड़ 80 लाख के आसपास शेयर ट्रेड हुए, डिलीवरी ज़्यादा नहीं उठाई गई, 17.75% ही डिलीवरी उठाई गई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज के दिन रिजल्ट से हमें ज़्यादा कोई बड़ा मूव देखने को नहीं मिला फिलहाल शेयर में, क्योंकि डाउनवर्ड है रिजल्ट लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा है, तो यहाँ पर न्यूट्रल बेस्ड हमें परफॉर्मेंस दिखाई दी है शेयर में। तो चलिए चार्ट्स देखते हैं, चार्ट्स पर क्या लेवल्स रहेंगे। तो लास्ट टाइम का चार्ट है, लगभग दो महीने पहले हमने डिस्कस किया था, उस समय बैंक 62 63 के आसपास चलता रहा, वहाँ पर हमें गोल्डन क्रॉसओवर देखने को मिला था। तो गोल्डन क्रॉसओवर हमने डिस्कस किया था, यानी 50 डे मूविंग एवरेज ऊपर निकल गया था 200 डे मूविंग एवरेज से।
तो वहाँ पर हमारा साफ टारगेट था लास्ट टाइम पे एक गैप फिलिंग, यानी 72 के आसपास, उस समय शेयर 60 61 के आसपास चल रहा था। तो देख सकते हैं आप अच्छा खासा प्रॉफिट वहीं हो गया था, लेकिन मार्केट में तेजी जारी रही एंड ये मूव कंटिन्यू रहा। लेकिन बैंक ने सपोर्ट कहाँ लिया, शेयर ने सपोर्ट लिया उसी लेवल पर 71 के आसपास जो पहले गैप था, यानी अब ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया है नीचे की साइड। और आज के दिन हमें एक और इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिली कि जो ये लेवल है लगभग 76 से 77 के बीच में, जहाँ पर अभी फिलहाल ट्रेड कर रहा है, तो ये लेवल एक अच्छा रेजिस्टेंस बनकर है। लास्ट टाइम भी आप देख सकते हैं चार से पाँच ट्रेडिंग सेशन लगभग एक हफ्ते तक इसे क्रॉस नहीं किया था और फिर नीचे आ गया था, गैप से सपोर्ट किया, अगेन उसको पेनिट्रेट करने की कोशिश की आज। तो अगर ये लेवल सिक्योर रहता है आने वाले दिनों में तो ये मोमेंट सही रहता है। यहाँ पर आपका प्रॉफिट ऊपर की साइड ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन आपका रिस्क भी कम होगा। तो ऐसे में तो यहाँ से नेक्स्ट लेवल हो जाएगा लगभग 83.5 के आसपास और मूव जारी रहा तो उसके बाद 88। तो ध्यान रखिए जब दो टारगेट देते हैं उसका मतलब ये कि फर्स्ट टारगेट आने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है और सेकंड टारगेट में आपको थोड़ा ट्रेलिंग करनी पड़ेगी। एक टारगेट दिया जाता है, कभी दो टारगेट, तो वहाँ पर आप इस तरीके से देख सकते हैं कि फर्स्ट टारगेट अचीव हो गया तो उसके बाद आप थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा एक रेजिस्टेंस क्रिएट हो सकता है एंड फिर नेक्स्ट टारगेट आ सकता है। एंड आज के दिन हमें देखने को मिल रहा है कि वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई है बैंक में। तो यहाँ पर अगर ब्रेकआउट देता है और ब्रेकआउट के बाद रीटेस्ट करके लेवल सिक्योर रहता है या फिर सीधा बढ़ता है तो एक तरीके से आप स्टॉप लॉस लगाकर इस बैंक में आगे के दिनों में ट्रेड कर सकते हैं। एंड आज के दिन हमने कल भी डिस्कस किया था निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट है प्रीवियस हाई ब्रेक करना, एंड निफ्टी ने आज वो किया है, तो यहाँ पर पॉजिटिव सेंटीमेंट बन जाता है। लेकिन ऐसे में हमें ढीला नहीं रहना है, मार्केट आज नहीं तो कल रिवर्स ज़रूर करेगा, कुछ हफ्ते में कर सकता है, तो हमें अपना stop loss mechanism, exit mechanism तैयार रखना है। वीकली चार्ट देखिए लंबे समय का, तो देखिए पिच फॉक रेजिस्टेंस पर पहुंच चुका है। पिच फॉक रेजिस्टेंस दोस्तों लंबे समय की रेजिस्टेंस होती है, यहाँ पर वीकली चार्ट है तो इसको ब्रेक करना थोड़ा मुश्किल रहता है, लेकिन अगर इसको ब्रेक कर देता है बैंक तो यहाँ पर भी आपको वही लेवल्स आते दिखाई दे रहे हो। लास्ट टाइम बात की थी हमने पिछले डेली चार्ट में कि 83 एंड 88 के आसपास के लेवल्स, तो आप इन लेवल्स को ध्यान देकर चल सकते हैं। यहाँ से अगर सेल ऑफ शुरू होता है, कैंडल देखकर तो काफी बुलिश लग रहा है, आप कैंडल देख सकते हैं बुलिश एंगल्फिंग, एंड जो प्रीवियस रेड कैंडल थी उसको इस वीक की candle completely open and close को शेडो कर रही है, नीचे से भी एंड ऊपर से भी, तो बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनती दिखाई दे रही है। तो ऊपर के टारगेट्स अगर नीचे के लेवल सिक्योर रहे तो ऊपर के टारगेट तो आपके आ ही जाएंगे। तो इस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों federal bank से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ है एनालिसिस। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।